Hello dear students, welcome back to my study mate Delhi channel. और आज की जो वीडियो है उसमें हम लोग बात करने वाले हैं कार्यपत्रक जी सिक्सटीन, ठीक है, जो कि Class 6 से 8 यानी छठी से आठवीं क्लास के बच्चों के लिए जेनेरिक विषय के अंतर्गत दिनांक 18 दिसंबर 2021 के लिए शेड्यूल किया गया। तो प्यारे बच्चों, ठंड का मौसम शुरू हो चुका है और धीरे-धीरे यह ठंड अपने चरम पर पहुंचेगी। ठंड का यह मौसम सेहत से लेकर खूबसूरती तक के लिए वरदान की तरह है। इस मौसम में आप अपने स्वास्थ्य को बेहतर बना सकते हैं और त्वचा को भी, लेकिन मौसम के अनुसार कुछ सावधानियाँ रखनी भी ज़रूरी है ताकि ठंड आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हो। बदले हुए इस मौसम में आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है, जैसे कि जानिए ठंड के मौसम में सेहत के लिए क्या करें और क्या ना करें। तो जिसमें सबसे पहले आपको ध्यान देना है कि बदलते हुए मौसम में शरीर खुद को मौसम के अनुकूल आसानी से नहीं ढाल पाता। ख़ास तौर से बच्चों और बुजुर्गों को मौसम के अनुकूल होने में समय लगता है, क्योंकि उनकी रोग प्रतिरोधक क्षमता युवाओं की अपेक्षा कम होती है। ठीक है, और ऐसे में सावधानियां न बरती जाएं तो वे जल्दी बीमार हो जाते हैं। और इस मौसम में बच्चों और बुजुर्गों पर विशेष ध्यान दें। जो ठंड का मौसम है शुरू हो चुका है और इसमें क्या होता है कि जो बच्चे हैं और बुजुर्ग हैं जिनकी एज ज़्यादा हो चुकी है, ये दोनों के लिए समस्या होती है, क्योंकि उनकी जो रोग प्रतिरोधक, जो रोग से लड़ने की जो क्षमता है वो कम होती है, तो वो जल्दी बीमार हो जाते हैं, तो उन्हें विशेष ध्यान देने की ज़रूरत है। ठीक है, और आगे है, इस मौसम में ठंड के कारण सर्दी, जुकाम, सांस संबंधी अधिक रोग होते हैं। देखिए, ठंड में कौन-कौन से विशेष बीमारियां होती हैं, जैसे कि सर्दी, जुकाम, खांसी, तो ये सब चीज़ें होती हैं, सांस लेने में दिक्कत आती है, और जिनसे बचने के लिए शरीर में गर्मी बनाए रखना ज़रूरी है। इसके लिए प्रतिदिन धूप लें और सुबह शाम सैर करें, इससे शरीर में प्राकृतिक रूप से गर्मी बनी रहेगी। देखिए, अगर हमें इन चीज़ों से यानी कि सर्दी, जुकाम, सांस लेने संबंधी जो बीमारियां हैं उससे अगर बचना है तो हमें क्या करना चाहिए कि प्रतिदिन हमें धूप सेकना चाहिए और सुबह शाम वॉक करना चाहिए। ठीक है, जिससे कि और इसके अलावा आप और क्या कर सकते हैं, आप योगा कर सकते हैं, व्यायाम कर सकते हैं, यानी कि एक्सरसाइज भी कर सकते हैं। ऐसा करने से क्या रहेगा कि आपके शरीर के अंदर गर्मी बनी रहेगी।
आगे है, सुबह उठकर अगर आपको पानी पीने की आदत है तो यह बहुत अच्छी बात है, लेकिन ठंड के मौसम में गुनगुना या गर्म पानी की आदत बनाएं। इससे शरीर का तापमान बढ़ेगा और आंतरिक अंग सही तरीके से कार्य करेंगे। देखिए, सुबह उठ के जैसे पानी पीने की आदत है तो काफ़ी अच्छी आदत है, और उसमें क्या ध्यान देना है कि आपको ठंड पानी बिल्कुल भी नहीं पीना है। जब भी पानी पिएं, पानी को हल्का सा गुनगुना करें और उसके बाद ही उस पानी का सेवन करें। इससे क्या होगा कि जो शरीर का टेम्परेचर है वो बढ़ेगा और आंतरिक अंग जो है वो सही रूप से कार्य करेंगे। नेक्स्ट है, इस मौसम में घर से बाहर जाते समय अपने साथ गर्म कपड़ों इस और स्कार्फ को ज़रूर रख लें। कहीं भी आप अगर बाहर जा रहे हैं तो अपने साथ जो है गर्म कपड़े रखें और स्कार्फ, मफलर ये सब चीज़ें लेकर ही जाएं, ताकि लौटते समय अगर शाम हो जाए तो आपको ठंड हवाओं और सर्द मौसम का सामना न करना पड़े। यह तरीका आपको बीमार नहीं होने देगा। क्लियर है बच्चों? कहीं भी अगर आप बाहर जा रहे हो, धूप है, तब भी आप अपने साथ स्वेटर या जो भी गर्म कपड़े हैं उसको रख लें, मफलर रख लें, टोपी रख लें, जिससे कि अगर लौटते समय अगर देर हो रही है तो आप ऐसी कंडीशन में जो है वो चीज़ें आप यूज कर लेंगे तो ऐसे में आपको ठंड नहीं लगेगी और बीमार होने से आप बच जाओगे। भोजन में गर्म मसालों को शामिल करें। इस ठंड के मौसम में क्या करना है कि जो भी आप खाना खा रहे हैं उसमें गर्म मसालों का प्रयोग करें। मसाले आपके शरीर को आंतरिक गर्मी प्रदान करेंगे। इसके अलावा अदरक वाली चाय और लौंग, गुड़ व हल्दी का काढ़ा सोते समय पिएं। इसके साथ आपको क्या करना है, एक तो आप मसालों का प्रयोग करें ज़्यादा से ज़्यादा, ठीक है। और इसके साथ जैसे आप चाय पी रहे हो तो अदरक वाली चाय पियो, उसमें लौंग का प्रयोग करो, गुड़ और हल्दी का काढ़ा बना के सोते समय जब आप सोने लगो रात को तो गुड़ व हल्दी का काढ़ा पिएं। अगर दूध पीते हैं तो उसमें भी हल्दी डालकर पिएं, यह सर्दी और बीमारियों से बचाएगी, ठीक है। ये सब चीज़ें अगर आप करेंगे तो आपको अगर सर्दी, जुकाम, खांसी ये सब दिक्कत है भी तो उससे भी आपको निजात जल्दी से मिल जाएगी। इस मौसम में ठंडी खट्टी चीज़ों, खाद्य पदार्थों का सेवन न करें। एक और चीज़ ध्यान देना है कि इस मौसम में यानी कि ठंड के मौसम में आपको ठंडी चीज़ें यानी कि दही न खाइए, खट्टी चीज़ें जो जैसे कि नींबू का पानी और जो भी खट्टे फल हैं, आप उनका भी प्रयोग न करें तो ज़्यादा बेहतर होगा, यह आपको बीमार कर सकते हैं। फ्रिज में रखी चीज़ों का प्रयोग निकालने के कुछ समय बाद करें जब वे सामान्य तापमान पर आ जाएं। अगर फ्रिज में कोई कोई भी सामान है, ठीक है, तो उसका प्रयोग ऐसा नहीं मतलब निकालते ही तुरंत हम कर लें, नहीं, उसको कुछ देर बाहर रखें जब तक उसका टेम्परेचर जो है नॉर्मल ना हो जाए, तब नॉर्मल होने के बाद ही हम उसका प्रयोग करें तो बेहतर होगा। ठंड में मौसमी हरी सब्जियों की भरमार होती है, आपको पता होगा, और इस इसका भरपूर उपयोग करें। चाहे तो इसका ताज़ा सूप बनाकर पिएं, यह आपको गर्मी के साथ साथ पोषण भी देगा। सलाद का भी प्रयोग भी बुरा नहीं है। देखिए, ठंड के मौसम में क्या करना है कि ज़्यादातर हरी सब्जियों का प्रयोग करें और अगर आवश्यकता हो तो उसका हम सूप बनाकर भी पी सकते हैं। जब भी सुबह सैर पर जाएं तो ध्यान रखें कि उगते सूरज की धूप आपकी छाती पर आनी चाहिए। इस तरह से आपको विटामिन डी मिलता है और शरीर में गर्मी आती है जो बनी रहती है। देखिए, अगर हम जब मॉर्निंग वॉक पे जाएं तो ये ध्यान देना चाहिए कि हमारा जो फेस है वो सूर्य की तरफ हो, जिससे कि जो सूर्य की किरणें हैं वो हमारे सीने पे पहुँचे सीधे सीधे, और जिससे कि हमें विटामिन डी प्राप्त हो और हम अंदर से गर्म महसूस करें। इस मौसम में सूखे मेवे का भरपूर सेवन करें, ठीक है। ठंड के मौसम में क्या करना चाहिए, जो सूखा मेवा है उसका हमें भरपूर प्रयोग करना चाहिए। इससे क्या है कि दिमाग में तरावट होगी और स्मरण शक्ति यानी याद करने की जो शक्ति है उसके साथ साथ सेहन सेहत और खूबसूरती भी बढ़ेगी। इस मौसम में ठंडे पेय पदार्थों से परहेज करें और आइसक्रीम जैसी चीज़ों से भी। देखिए, ठंड के मौसम में क्या करना है बच्चों कि हमें ठंडी चीज़ें यानी कि आइसक्रीम, बर्फ़, कोल्ड ड्रिंक्स, ये सब चीज़ें नहीं पीनी है और नहीं खानी है, ठीक है। तो ये थी आज की वर्कशीट और इससे रिलेटेड कुल तीन प्रश्न आपसे पूछे गए हैं। तो आइए उन प्रश्नों का आंसर हम लोग जानेंगे। तो जिसमें पहला प्रश्न है, सर्दी का मौसम आपको कैसा लगता है, अपने अनुभव लिखिए। दूसरा प्रश्न है, ठंड के मौसम में आप क्या-क्या सावधानी रखते हैं, इसके बारे में आपको बताना है। और तीसरा प्रश्न है, आपको कौन सी ऋतु पसंद है और क्यों। तो बच्चों आइए इसका आंसर हम लोग एक-एक करके देख लेते हैं। जो पहला प्रश्न है उसका आंसर हो जाएगा, मुझे सर्दी का मौसम बहुत अच्छा लगता है क्योंकि सर्दी का मौसम दृश्य ही बहुत सुहाना होता है। वह इसमें बर्फ़ भी पड़ती है जिससे खेलने में मज़ा आता है। तो ऐसे में पहले क्वेश्चन का आंसर आपको यहाँ से मिल जाएगा। जो दूसरा प्रश्न है उसका आंसर हम ऐसे लिखेंगे कि सर्दी में हम कुछ ऐसी तरीकों से सावधानियाँ करते हैं, जैसे शरीर को गर्म रखने के लिए अधिक गर्म कपड़े पहने, स्वच्छता का ध्यान रखें, नियमित रूप से स्किन को मॉइस्चराइज करें, ठंडा पानी से बचें, तेज गर्म पानी के स्नान से बचें। देखिए, अगर हम लोग नहा रहे हैं तो पानी अत्यधिक गर्म नहीं होना चाहिए, उससे भी हमारे स्किन जो है, स्किन के लिए दिक्कत हो सकती है। और पौष्टिक भोजन करें। क्लियर है? तो ये सब चीज़ें हम सावधानियाँ बरत सकते हैं। और जो लास्ट प्रश्न है उसका आंसर भी हम पहले प्रश्न वाला ही लिख सकते हैं। ठीक है, मुझे सर्दी का मौसम बहुत अच्छा लगता है क्योंकि सर्दी के मौसम का दृश्य ही बहुत सुहाना होता है, वो इसमें बर्फ़ भी पड़ती है जिससे खेलने में मज़ा आता है। तो बच्चों, इस तरीके से आज की ये वर्कशीट आपकी कंप्लीट होती है। आई होप वीडियो आपको अच्छी लगी हो। तो आज की जो ये वर्कशीट थी ये कक्षा छठी से आठवीं तीनों क्लास के बच्चों के लिए थी, कंबाइंड थी। तो अगर आपको ये अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और बच्चों, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। इसी के साथ एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.